दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया एग्जिम बैंक की तरफ से वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे। आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप Telegram चैनल और Whatsapp Group को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका इंडिया एग्जिम बैंक की तरफ से 24 सितंबर को निकाला गया है। यहाँ पर आप लोग एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी रहने वाली है, जहाँ पर इंजीनियर्स अप्लाई कर सकते हैं। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ऑफिसर रिस्क मैनेजमेंट के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है computer science, IT, electronic and communication engineering में और मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ऑफिसर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी तीन पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है Civil Engineering में, आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट पोस्ट में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है इंजीनियरिंग की किसी भी ब्रांच में, आपके पास एट ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है एप्लीकेशन मैनेजर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस, IT या फिर इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ऑफिसर डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक किया है कंप्यूटर साइंस, IT या फिर इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी भी यहाँ पर आपकी रहने वाली है कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स के लिए। अगर आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और लास्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है ऑफिसर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक किया है Civil, इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, आपके पास फिफ्टीन ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम के आधार पर रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं आपके एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर आपको छः सौ रुपये देनी है।
बाकी कैटेगरी को यहाँ पर सिर्फ इंटीमेशन चार्ज पे करना होगा। बात करें आपकी इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी 14 अक्टूबर रहेगी। इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।